आज लॉकडाउन का छटा दिन पूरा हो गया है और अब सोला दिन और बाकी है इस अवसर पर मैं हिमाचल वासियों को दन्यवाद करना चाहता हूँ हिमाचल परदेश में अब एक ही पॉजिटिव केस रहा है और जो शुरू से लेडी थी एड्मिटेट थी कुछ दिनों में मुझे उमीद है कि उसका भी रिपोर्ट जो है नेगेटिव आ जाएगी कोई भी केस कम्यूनिटी ट्रांस्मिशन का नहीं हुआ है इसका स्रेय हिमाचल वासियों को जाता है सब लोगों ने सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन किया मैं दुबारा अनुरोद करता हूँ सोशल डिस्टेंसिंग जरूर मेंटेन करे क्योंकि वाइरस कभी चल नहीं सकता है सिर्फ इनसान ही चल सकता है अगर चलते वक्त अगर आप डेड़ मीटर या दो मीटर का डिस्टेंस रखेंगे हिमाचल परदेश में वाइरस आने की संभावना नहीं होगी और यह मैं क्लारिफाइ करना चाहता हूँ कुछ मीडिया में आया है कि डी जी पी साव ने कहा है कि 31 मार्च के बाद जो हिमाचल इस हिमाचल से बाहर राज्ज में है उनको वापस लाया जाएगा मैंने कहा था 31 मार्च के बाद इसके बारे में विचार किया जाएगा मेरा वीडियो आप दुबारा देख सकते हैं लेकिन उसके बाद एक डवलप्मेंट हुई बारत सरकार ने खड़ी आदेश दिया कि जो जहां है वही रहेंगे अगर माइगरंट लेवरर्स का मुवमेंट या जो सिटिजन्स का मुवमेंट एक जगह से दूसरी जगह होगा एक राज से दूसरी जगह में होगा तो डेप्टी कमिशनर और एसपीस को वेक्तिकत तोर पर रेस्पॉंसिबल किया जाएगा इसलिए ये संभाव नहीं है अब ये कानून है बारस सरकार का कानून है लागू किया हुआ कानून है पूरे देश में लागू है इसलिए ये अप्रिल 14 तक जो जहां पे है वहीं रहना पड़ेगा और जिनको अर्जेंट सिटुएशन है किसी की डेट हुआ या किसी को मेडिकल एमर्जनसी है वे डेप्टी कमिशनर से पर्मिशन ले सकते हैं ये दूसरे राज्यों में वैलिड है जो दूसरे राज्य के जो डियम पर्मिट देते हैं वो हिमाचल में भी लागू रहेगा इसलिए ऐसा स्तिती में आप जो कर्फ्यू पास लेके पर्मिशन लेके जा सकते हैं और सरकार ने मेडिसिन्स को भी अब कोम डेलिवरी शुरू किया है इसका फाइदा आप उटा सकते हैं हम अगरिकल्चर का जो मेटिरियल है और फॉर्डर है इसको भी बॉर्डर से अलॉव कर रहे हैं अगर किसी को कोई दिकत है तो नजदी की SPS को आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं मैं पुलिस वालों के लिए एक बात और दुबारा कहना चाहता हूँ ये एक एपिडमिक एमर्जेंसी है देश में जो 144 जो कर्फी ओर्डर्स है ये सिर्फ वो medical emergency के लिए है इसमें कोई भी मुल्जिम नहीं है law and order emergency में आप सोच सकते हैं कि कोई miscreants या offenders गुम सकते हैं ट्रबल क्रेट कर सकते हैं यहां पे कोई भी मुल्जिम नहीं है ये एक epidemic emergency है इसलिए सब के साथ अच्छे डंग से वेवार करना है और जो quarantine में रहे हैं अब इस वक्त स्टेट में 1800 लोग जो है quarantine में है अगर quarantine जंप करेंगे तो हम legal कारवाई करेंगे हमने 200 FIR और 300 लोगों को गिर्फतार भी किया है मैं यह कहना चाहता हूँ कि जो quarantine में रहे वो detention में नहीं है वो सिर्फ quarantine में इसलिए है मंतरी भी quarantine में रहे है इसलिए quarantine में जो रहते हैं उनके साथ भी आप नमरता से विवहार करना जरूरी है और एक बात मैं और कहना चाहता हूँ कि तरह तरह के rumors आज कल फैल रहे है इवन गवर्मेंट आफ इंडिया का गजट नोटिफिकेशन निकाल दिया है कि financial year extend किया गया है तो कल एप्रिल फूल का डे है फर्स्ट एप्रिल एप्रिल फूल के इस आउसर पर बहुत सारे जो rumors लोग फैला सकते हैं और इसमें panic create वो सकता है इसलिए मैं लोगों से अनुरोद करता हूँ कि पैनिक ना हो हम official जो वीडियो रिलीस करेंगे official information आपको देंगे उस पर ही विश्वास करें और मीडिया में भी तरह तरह का news आ जाता है दिन में एक बार देखे दो बार देखे लगतार न देखे और हमेशा positive सोचे सोचे कि ये जो coronavirus दुनिया से मिट जाएगा और सुरंग के अंत में हमेशा रोशनी होती है हमेशा आप दुनिया के लोगों का बला चाहे चाहना चाहिए और कहते हैं कि यद भाव तद भवती जो हमारी भावना है वही होगा अगर आप प्यार की भावना से जानवर या पक्षिओं की तरह देखते हैं वो पक्षी प्राणी आपके पास आता है आप दाना पानी कि ला सकते है इसका मतलब जो प्यार की जो भावना का इतना थाकत है अगर आप दुनिया का लोगों का बला चाहते हैं जैसे कहा जाता है लोका, समस्ता, सुकिनों बावन ये बोलने की भी जरूत नहीं है अगर आप अपना जैनुविन गुड विश्यस लोगों का कल्यान के लिए देंगे वही हमारे लिए जरूरी है इस वक्त मात्मा गांदी ने कहा है You be the change which you wish to see in the world दुनिया में जो बदलाव आप चाते हैं वो आप से शुरू होगा अगर आप जन्विन विश्य करेंगे वो हमारे लिए देश के लिए बहुत काम आएगा और यहां कहा जाता है कि रोगमुक्त होने के लिए दवा और दुआ की जरूरत है दवा और डॉक्टर देते हैं लेकिन आपकी दुआ से हो सकता है दुनिया बर के साइन्टिस्ट इस वक्त जो वैक्सिनेशन और मेडिसिन के लिए कुरोना विरस के लिए लगतार कोशिश कर रहे हैं आपकी गुड विश्यस से वो कामियाब भी हो सकता है इसलिए मैं दुबारा आपसे अनुरोद करता हूँ कि विश्यस की जनता के लिए दुआ करें दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सुस्क्राइब नहीं किया है तो यहां क्लिक करके हमारे चैनल को सुस्क्राइब कर ले साथ ही इस नोटिफिकेशन वेल पर भी जरूर क्लिक करें जिससे की आप हमारे आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन अपने मुबाइल पर पास एके